दोस्तों, एक अकेला कितनों की नाक में दम कर सकता है, ये वीडियो उसका जीता जागता प्रमाण है। इन्हें आप जानते होंगे, जाना पहचाना चेहरा है ये डॉक्टर सईद रिजवान। ये टीवी चैनल्स की डिबेट्स में, शोज में राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर काफी ख्याति बटोरते हैं और मोदी जी के परम समर्थकों में से एक रहे हैं ये। अब सोशल मीडिया में डॉक्टर सईद रिजवान ने dhruv rathee को लेकर अपनी खींच उतारी है, या फिर ये कह लें कि dhruv rathee किस हद तक IT cell के नाक में दम कर रहा है, इस वीडियो के जरिए पता चलता है। अपने इंस्टाग्राम में डॉक्टर Syed Rizwan ने एक वीडियो शेयर किया है dhruv rathee को लेकर, जो न केवल उनकी नॉलेज पर सवाल उठाता है, बल्कि मैं तो उनसे यही कहूंगी कि अगर सोशल मीडिया में वो वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं तो पूरी जानकारी तो पोस्ट कर रहे हैं। dhruv rathee से कितनी खिंचाई हुई, कितनी परेशान है IT cell. दोस्तों, dhruv rathee का मजाक उड़ाते हुए, उन्हें 60 किलो का चूजा कहते हुए डॉक्टर Syed Rizwan ने कहा, ये इंडिया गठबंधन का 60 किलो का चूजा कहता है भारत में तानाशाही है, फिर भारत आता है जाहिलों के सर्वश्रेष्ठ पत्रकार के साथ फोटो डालता है और वापस चला जाता है। बेटा यह तानाशाही होती ना तो एयरपोर्ट से कहां गायब हो जाता, तेरी नीली शर्ट के धागे भी ना मिलते। अरे चूजे, तूने खुद ही साबित कर दिया कि तू इंडी अलायंस यानी इंडी गठबंधन के चलते भारत के खिलाफ एजेंडा चला रहा है। dhruv rathee अभी भारत में ही हैं, वो कहीं बाहर नहीं गए हैं और भारत में रहकर वो भारत के तमाम यूट्यूबर्स के साथ इंटरव्यूज कर रहे हैं, भारत के तमाम यूट्यूबर्स से बातचीत कर रहे हैं। तो ये जो आपकी दलील है कि अगर भारत में तानाशाही होती तो तू आ कैसे पाता है, जो कि dhruv rathee को इससे पहले कहा जाता था। dhruv rathee जब जर्मनी में रहकर यूट्यूब में वीडियोस पोस्ट करते थे तो उनसे कहा जाता था कि बड़ी हिम्मत है ना, विदेश में बैठकर ज्ञान बघार रहा है, इंडिया आके दिखा। अब वो इंडिया आ गए तो इन लोगों को दिक्कत है कि इंडिया आ गया, इसका मतलब ये है कि तानाशाही नहीं है। तो क्या हम इस बात का इंतजार करें कि देश में ऐसे हालात हो जाएं कि एयरपोर्ट से कोई उठवा लिया जाए? ये बात तो dhruv rathee अपनी सारी वीडियोस में कह रहे हैं कि मैंने कब कहा कि तानाशाही आ गई है, लेकिन स्पेक्ट्रम इतना बड़ा है, ये पूरा का पूरा मामला इतना गहरा है कि एक दिन कह देना कि कोई स्विच ऑन किया कि तानाशाही चली गई और स्विच ऑफ किया कि तानाशाही आ गई, ऐसा नहीं होता है। एक माहौल बनाया जा रहा है जिसमें डर है कि देश में तानाशाही आ सकती है। इस हद तक का डर है dhruv rathee को कि उन्होंने अपने एक वीडियो में ये भी कहा, एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मुझे ये भी लगता है कि मेरा यूट्यूब चैनल ये लोग बंद करवा देंगे, तो कहीं देर ना हो जाए, इसीलिए मैं अब बोल रहा हूं, क्योंकि अभी बोलने का वक्त है, इसीलिए क्योंकि अभी चुनाव है। मैं लोगों से अपील करना चाहता हूं कि मेरा एक वीडियो 100 लोगों तक पहुंचाया जाए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वो वीडियो शेयर किया जाए, देखा जाए। dhruv rathee ने तो कभी नहीं कहा कि देश में तानाशाही आ गई, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि देश में तानाशाही आने का डर है, इसलिए अपने वोट का सही इस्तेमाल करें। क्या यही बात इन लोगों को इतना आ, मतलब ये लोग छटपटा रहे हैं, ये बात सुनकर इतना परेशान हैं कि dhruv rathee को लेकर तमाम तरह की वीडियोस बनाई जा रही हैं। दोस्तों, dhruv rathee ने अपनी वीडियो में कभी भी किसी के लिए भी किसी के लिए भी कोई अपमानजनक शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, किसी को चूजा नहीं कहा। दोस्तों, केवल dhruv rathee ही नहीं, डॉक्टर Syed Rizwan ने अपने इस short video में रवीश कुमार का भी मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि वो जाहिलों के सर्वश्रेष्ठ पत्रकार हैं। दोस्तों, रवीश कुमार की एक वीडियो में जितना डेटा एनालिसिस और रिसर्च होती है ना, अच्छे अच्छों को वैसी वीडियो बनाने में कई दिन लग जाते हैं। तो रवीश कुमार या dhruv rathee का मजाक उड़ाने वाले लोग, उनके लिए हल्के शब्दों का इस्तेमाल करने वाले लोग, जरा उनकी मेहनत को तो देख लें, उनके कंटेंट को तो देख लें। और सबसे बड़ी बात, कंटेंट का मुकाबला कंटेंट से करें ना, हल्के शब्दों का इस्तेमाल किसी के लिए क्यों करना है? ये बताता है दोस्तों कि IT cell के पेट में कितना दर्द कर दिया है इस एक आदमी यानी कि dhruv rathee ने। क्या आपको भी ऐसा लगता है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और जितना हो सके दोस्तों चैनल को शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें और thanks और ज्वाइन, ये दो ऑप्शन है जिसके जरिए आर्थिक तौर पर भी आप चैनल के हाथ मजबूत कर सकते हैं।